आज हम व्रत के लिए छह अलग अलग तरह की मिठाइयाँ बनाएंगे। सारी मिठाइयाँ एक से बढ़कर एक है, बहुत ही टेस्टी बनने वाली हैं सारी मिठाइयाँ। घर में जो सामान रखा होता है उन्हीं सामान से बिल्कुल बेसिक चीज़ों से बन जाएंगी। तो चलिए मिठाइयाँ बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम व्रत की Rasmalai बनाएंगे। इसके लिए ना तो मैंने मैदा यूज़ किया है, ना ही कॉर्नफ्लावर, ना ही अरारोट का यूज़ किया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक लीटर गाय का दूध ले लिया है। ये कच्चा दूध लिया है मैंने, बॉईल किया हुआ नहीं है। तो जब इसमें एक बॉईल आ जाए तो इंडक्शन को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक बॉईल आ चुका है, तो मैंने इंडक्शन को बंद कर दिया और दो तीन मिनट के लिए इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद विनेगर और पानी डाल के इससे छेना बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है छेना बनकर तैयार है। अब मैंने एक छन्नी ले ली है, कॉटन का एक कपड़ा ले लिया है, इसमें छेना डाल देंगे। अब इसे अच्छे से वॉश कर लेना है, क्योंकि इसे बनाने के लिए हमने विनेगर का यूज़ किया था। तो Rasmalai में विनेगर का टेस्ट ना आए, इसलिए इसे अच्छे से वॉश करना ज़रूरी है। वॉश करने के बाद इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद 10 मिनट के लिए इसे आप रेस्ट पे रख दीजिए, ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी हो ना वो निकल जाए। अब जब तक इसे रेस्ट पे रखा है, हम इसका रस बनाकर तैयार करेंगे। तो मैंने आधा लीटर दूध ले लिया है। तो आधा लीटर दूध को हमें थोड़ा सा ही गाढ़ा करना, मतलब बहुत ज़्यादा इस दूध को हमें कम नहीं करना है। अब इसमें मैंने दो चम्मच शक्कर डाल दी है और केसर का दूध डाल दिया है। मैंने Rasmalai को बहुत ज़्यादा मीठा नहीं बनाया था, बिल्कुल परफेक्ट मीठा हुआ था, क्योंकि जो रसगुल्ले उन्हें हम शक्कर में पकाएंगे, चाशनी में पकाना है, इसलिए मैंने शक्कर कम डाली इसमें। तो यहाँ पर देखिए दूध जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया, पर थोड़ा सा हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल करना है, सिर्फ इतना ही गाढ़ा कीजिएगा। अब जो Rasmalai का रस है वो बनकर तैयार है, तो मैंने गैस को बंद कर दिया है और जो छेना है उससे एक्स्ट्रा पानी निकल चुका है, तो इसे एक प्लेट में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे हथेली से अच्छे से मसल मसल के हमें स्मूथ कर लेना है। हमने यहाँ पर बाइंडिंग के लिए कुछ भी नहीं डाला है, ना मैदा है, ना कॉर्नफ्लावर है, ना ही अरारोट है। तो हमें इसे बिल्कुल अच्छे से स्मूथ करना है, बिल्कुल मसल मसल के स्मूथ करना है, ताकि जो बॉल्स है ना चाशनी में जाने के बाद फटे ना। अब हम चाशनी बनाएंगे, तो जितना शक्कर है उससे तीन गुना पानी लेना है। तो आधा कप मैंने शक्कर ली है, डेढ़ कप मैंने पानी लिया है। यहाँ पर जो बॉल्स है ना मैंने गोल बनाई है, क्योंकि हमें Rasmalai बनाना है। Rasmalai फ्लैट होती है, पर इसमें बाइंडिंग के लिए हमने कुछ भी नहीं डाला है। तो जब ये पंद्रह मिनट हम इसे पकाएंगे ना तो ये बिल्कुल फ्लैट हो जाएंगी। अब यहाँ पर देखिए जब बॉईल आ जाए ना तो एक एक करके इसमें रसगुल्ले डालते जाना। देखिए यहाँ पर तीन गुना हो चुके हैं अपने साइज़ से, बहुत ही छोटे छोटे मैंने बनाए थे रसगुल्ले। अब हमें इन्हें पंद्रह मिनट के लिए पकाना है। तो पंद्रह मिनट में जो चाशनी ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, तो इसलिए हम इसमें बीच बीच में गर्म पानी डालते जाएंगे। तो मैंने पंद्रह मिनट इन्हें पकाया है और पाँच पाँच मिनट के डिफरेंस में मैंने इनमें गर्म पानी डाला है। तो तीन बार हमें इसमें दो दो चम्मच गर्म पानी डालते जाना है। यहाँ पर आप देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और जो रसगुल्ले अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब मैंने गैस को बंद कर दिया है और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। यहाँ पर जो है रसगुल्ले अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और यहाँ पर आप देखिए कितने जालीदार और स्पॉन्जी बने हैं, बिल्कुल जूसी बने हैं रसगुल्ले। और जो Rasmalai का रस है ना वो भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है।
तो हमें ठंडा होने के बाद ही नहीं यूज़ करना है। अब जो एक्स्ट्रा चाशनी है ना रसगुल्ले में, वो निकाल देंगे, हटा देंगे उसे और इन रसगुल्ले को हम रस में डाल देंगे। तो यहाँ पर लीजिए हमारी टेस्टी व्रत वाली Rasmalai बनकर तैयार है। एक भी रसगुल्ला ख़राब नहीं होगा। आप इन्हीं मेजरमेंट्स को फॉलो करके Rasmalai बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनने वाली, बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो आप भी इस Navratri में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अब इसके बाद हम बनाएंगे नारियल के लड्डू। जितने सुंदर दिखने में लग रहे हैं ना, उतने ही टेस्टी लड्डू बनते हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं और कुछ ही मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं। सिर्फ दस मिनट लगते हैं इन लड्डू को बनाने में। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने एक टेबल स्पून घी ले लिया है और एक कप नारियल का बूरा ले लिया है। लो फ्लेम पे हम इसे तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, वरना कड़वा टेस्ट आने लगता है। तो यहाँ पर देखिए हल्का सा कलर चेंज हुआ है। तो अब मैंने इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। सेम कढ़ाई में मैंने आधा कप दूध ले लिया है और इसमें केसर का दूध डाल देंगे हम। आधा कटोरी मैंने होममेड मावा डाल दिया है। अब मावा डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में आ जाएगा। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें दो टेबल स्पून शक्कर डाल दी है। शक्कर मैं बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ अपनी मिठाइयों में और बिल्कुल परफेक्ट मीठा हो गया था इतने में ही। जो मेज़रमेंट्स मैंने बताए हैं ना, उसमें दो चम्मच शक्कर सफिशेंट रहेगा। वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर डाल देंगे। एक कप नारियल का बोरा मैंने डाल दिया है। अब इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि जितना भी इसमें एक्स्ट्रा दूध है ना, वो रिड्यूस हो जाए, ये बिल्कुल डो के फॉर्म में आ जाए। तो अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो मिश्रण है ना, डो के फॉर्म में आ गया है। तो इसे ठंडा कर लेंगे और इसे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। जो मेज़रमेंट्स मैंने बताए हैं उनसे छः मीडियम साइज़ के लड्डू बने हैं। बहुत ही बेसिक चीज़ों से बन जाते हैं, सिर्फ दस मिनट लगते हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब यहाँ पर इस पर मैंने केसर का दूध लगा दिया है और पिस्ता और केसर थ्रेड से इसे गार्निश कर देंगे। यहाँ पर हमारे टेस्टी नारियल के लड्डू बनकर तैयार है। अब हम बनाएंगे कलाकंद। ये मिठाई भी बहुत टेस्टी लगती है, सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में ये मिठाई बन जाती और बेसिक चीज़ें यूज़ होती है इसे बनाने में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं कलाकंद। कढ़ाई में मैंने आधा लीटर दूध ले लिया है। लगातार चलाते हुए हमें दूध को गाढ़ा कर लेना है। जब दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए ना, तो इसमें हम पनीर डाल देंगे। तो आधा लीटर दूध के लिए मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर का यूज़ किया है। तो पनीर को मैंने किसनी से कीस के दूध में डाल दिया है। अब इसमें शक्कर डाल देंगे। तो वन फोर्थ कप से भी कम शक्कर का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। शक्कर डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें गाढ़ा कर लेना है, बिल्कुल डो के फॉर्म में ये आ जाए तब तक हमें इसे पकाना है। अब इसके बाद हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर डाल दिया है।
अब ये बिल्कुल अच्छे से डो के फॉर्म में आ चुका है तो मैंने गैस को बंद कर दिया है और इसे एक ट्रे में ट्रांसफ़र कर लेंगे और चम्मच से दबाते हुए इसे अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से स्पेचुला से दबा दबा के इसकी ऊपर की जो सरफेस है उसे इवन कर लेंगे और इसके बाद मैंने इसे सिल्वर वर्क और पिस्ता से गार्निश कर दिया है। इसे आधे से एक घंटे के लिए आप रूम टेम्परेचर पर छोड़ दीजिएगा ताकि अच्छे से सेट हो जाए और इसके पीसेस कट कर लेंगे। सिर्फ पंद्रह मिनट लगते हैं इस मिठाई को बनाने के लिए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पर जो है हमारे कलाकंद बनकर तैयार है।
अब इसके बाद हम बनाएंगे पीनट चिक्की। ये चिक्की टेस्टी भी है, हेल्दी भी है, क्योंकि इसे बनाया जाता है गुड़ और मूंगफली के दाने से, और मेरे यहाँ पर तो Navratri में हमेशा ही बनती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आधा कप मैंने यहाँ पर मूंगफली के दाने ले लिए हैं। इन्हें लो फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। जब इनका छिलका इस तरह से निकलने लग जाए ना, इसका मतलब ये अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है, एक प्लेट में इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इनका छिलका हम इस तरह से हाथ से मसल कर निकाल लेंगे। कोशिश कीजिएगा कि सारे दाने के छिलके अच्छे से निकल जाएं, कुछ रह भी जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद कटोरी से दबाकर हम इन्हें दो हिस्से में तोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा इन्हें बारीक नहीं करना है, सिर्फ दो हिस्से में टूट जाए इतना ही दबाना है। अब इसके बाद चाशनी बनाना है। तो जितने हमने मूंगफली के दाने लिए हैं उतना ही गुड़ लेना है। तो आधी कटोरी मैंने मूंगफली के दाने लिए थे तो उतना ही मैंने गुड़ लिया है। इसकी चाशनी में गुड़ और घी का यूज़ होता है, बिल्कुल भी पानी नहीं डाला जाता है। जो गुड़ है अच्छे से मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है, तो मैंने इसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपने चाशनी अच्छे से बना ली ना तो बिल्कुल परफेक्ट चिक्की बन जाएगी। तो बस चाशनी अच्छे से बनना चाहिए, बहुत ही बढ़िया चिक्की बनेगी फिर। तो यहाँ पर मैं चाशनी को चेक कर रही हूँ बनी है या नहीं, तो कुछ ड्रॉप मैंने पानी में डाले, बाहर निकाला तो ये बॉल जैसी बन रही है, इसका मतलब चाशनी अच्छे से बनी नहीं है। अब दोबारा से इसे कुछ सेकंड के लिए हम भून लेंगे, कुछ सेकंड के लिए हमें इसे और पका लेना है चाशनी को। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर भी जो है डार्क होना स्टार्ट हो चुका है। तो दोबारा से मैंने इसे चेक किया, कुछ ड्रॉप जो है पानी में डाले और जब उसे बाहर निकाला तो बिल्कुल अच्छे से टूट रहा है, बिल्कुल कड़क हो चुका है। इसका मतलब चाशनी बन गई। तो मैंने सारे मूंगफली के दाने इसमें डाल दिए हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर देखिए टूट रहा है, इसका मतलब चाशनी रेडी है। मूंगफली के दाने डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। इसे आप प्लेट में या किसी भी ट्रे में फैला दीजिएगा। फैलाने के बाद इसके पीसेस कट कर लीजिएगा और गरम-गरम में ही इसके पीसेस कट करना है, वरना एक बार ये हार्ड हो जाएगा तो पीसेस कट नहीं होंगे। यहाँ पर मैंने एक बिस्किट का पैकेट लिया है, उसी में इसे फैलाया है। अच्छे से इसे सेट कर लेंगे। दस मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे और बिल्कुल अच्छे से हमारी यहाँ पर चिक्की बन जाएगी। तो यहाँ पर जो है पीनट चिक्की बनकर तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। अब इसके बाद हम बनाएंगे राजगिरे के लड्डू।
ये भी लड्डू बहुत ही हेल्दी होते हैं, बच्चे हों या बड़े हों सभी को काफ़ी पसंद आते हैं और सिर्फ 10 मिनट में बन जाते हैं लड्डू। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और अच्छे से हमें इसे गर्म कर लेना है, बिल्कुल तेज़ गर्म हो जाए कढ़ाई तब हम इसमें एक एक चम्मच करके राजगिरा डालते जाएंगे और कपड़े से इस तरह दबा के इसे रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने कुल आधी कटोरी राजगिरे का यूज़ किया था और सारा राजगिरा मैंने पॉपअप करके एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके रख दिया है। अब इसके बाद हम चाशनी बनाएंगे। तो जितना हमने राजगिरा लिया है उतना ही हम गुड़ लेंगे। अब जब गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लग जाए ना तो इसमें घी डाल देना है। तो मैंने एक चम्मच घी इसमें डाला है और दो चम्मच पानी डाला है। राजगिरे के लड्डू के लिए जो चाशनी बनाई जाती है उसमें पानी भी डालते हैं। तो यहाँ पर जो है एक कटोरे में मैंने पानी लिया और चाशनी डाल के देखी तो जब बाहर निकाला तो ये अच्छे से बॉल बन रही थी, इसका मतलब चाशनी रेडी है। इसकी चाशनी बहुत ज़्यादा कड़क नहीं लेते, जिस तरह से हमने Peanut chikki बनाई उसमें कड़क चाशनी ली थी ना, वैसी कड़क चाशनी इसके लिए नहीं लेते हैं। अब इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने और जब ये गरम-गरम रहे ना उसी स्टेज पे हमें इसके लड्डू बनाने पड़ेंगे, वरना एक बार ये कड़क हो जाएंगे तो लड्डू नहीं बनेंगे, प्रॉपर शेप नहीं आएगा। तो हाथ में थोड़ा-थोड़ा मैंने पानी लगा लिया है और इसके लड्डू बनाकर हम तैयार कर लेंगे। सिर्फ 10 मिनट में बनते हैं और टेस्टी भी है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही हेल्दी होते हैं ये, बच्चे हों या बड़े हों सभी के लिए काफ़ी अच्छे हैं। तो इस रेसिपी को इस Navratri आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर जो है हमारे राजगिरे के लड्डू बनकर तैयार है। अब इसके बाद हम बनाएंगे तिल चिक्की। तिल चिक्की भी बहुत ही टेस्टी होती है और मेरे यहाँ पर तो हमेशा ये बनाई जाती है। तो चलिए शेयर करती हूँ आपके साथ इसकी रेसिपी। यहाँ पर मैंने आधे कप तिल ले लिया है। तिल को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। जब ये इस तरह से चटकने लगे ना, इसका मतलब जो तिल है ना अच्छे से भुन चुकी है, तो इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब चाशनी बनाना है, तो चाशनी बनाने के लिए जितना हमने तिल लिया है ना उतना ही गुड़ ले लेंगे। तो आधा कप मैंने तिल लिया था, उतना ही मैंने गुड़ ले लिया है और इसकी चाशनी में पानी नहीं डाला जाता है, सिर्फ गुड़ और घी का यूज़ होता है। एक चम्मच मैंने यहाँ पर घी डाल दिया है। अब जो गुड़ है अच्छे से मेल्ट हो गया, तो मैंने चाशनी को चेक किया, कुछ ड्रॉप इसमें डाल के देखे पानी में और बाहर निकाला तो बॉल बन रहा था, इसका मतलब इसकी चाशनी नहीं बनी है। चाहे Peanut chikki हो या तिल चिक्की हो, इनकी जो चाशनी कड़क ली जाती है। तो यहाँ पर जो है कुछ सेकंड और पकाने के बाद दोबारा से मैंने चाशनी को चेक किया, पानी में कुछ ड्रॉप डाले, बाहर निकाला तो अच्छे से टूट रही, इसका मतलब चाशनी बनकर तैयार है। अब इसमें रोस्टेड तिल डाल देंगे। तिल डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसे थाली में फैला सकते हैं या किसी ट्रे में फैला सकते हैं। मैंने यहाँ पर बटर पेपर का यूज़ किया है। तो थाली का अगर यूज़ करते हैं तो उस पर अच्छे से तेल या घी लगा दीजिएगा, उसके बाद फैलाइएगा ताकि पीसेस अच्छे से निकल जाए। बटर पेपर एक और मैंने ऊपर से रख दिया है। अब इसे हम बिल्कुल पतला पतला बेल लेंगे और जब ये गर्म रहे ना उसी स्टेज पे हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर राउंड शेप में इसके पीसेस कट किए हैं। तो यहाँ पर हमारे तिल चिक्की भी बनकर तैयार है, टेस्टी भी है, हेल्दी भी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.